तो आज मैंने बनाया है Shahi Tukda और बहुत ही जल्दी और 10 मिनट में रबड़ी देख रहे हो आप, बहुत ही मलाईदार है और बहुत ही टेस्टी है। तो इसकी रेसिपी हम देख लेंगे कि कैसे बनाते हैं।
हे भगवान, लाइक्स के लिए इंट्रो कुछ ज़्यादा बड़ा तो नहीं हो गया?
तो हमने पहले गैस को ऑन किया, पैन में दूध यहाँ पे मैंने डाला है और मैंने यहाँ पे 5 एम एल का पैकेट का दूध लिया है। उसमें मैंने यहाँ पे हाफ ग्लास के बराबर पानी को डाल दिया और उसके बाद जैसे ही आप दूध डालते हो तो आपको इस तरह से करचुल को चलाते रहना है। अब मैंने यहाँ पे एक कप के बराबर मिल्क पाउडर लिया है। आप कोई भी कंपनी का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा करके ही आपको यहाँ पे डालना है और इस तरह से करचुल को चलाते रहना है। देखिए इस तरह से। और उसके बाद फिर से वापस आप थोड़ा सा डालिए और इस तरह से आप करचुल को चलाइए। ऐसे करने से क्या है ना, लम्स नहीं पड़ेगा तो रबड़ी बहुत ही अच्छी बनती है। मैंने एक कप मिल्क पाउडर के बाद यहाँ पे हाफ कप चीनी लिया है। यहाँ पे हाफ कप चीनी को ऐड करने के बाद मैं इस तरह से करचुल को चला रही हूँ। इस तरह से आपको इसलिए चलाना है ताकि नीचे से लग ना जाए और जो फ्लेम रहेगा गैस का आपका मीडियम से लो के बीच में रहेगा। और थोड़ा सा भी आपका साइड में इस तरह से लगेगा ना तो आपको इस तरह से दूध को थोड़ा सा करचुल की मदद से साइड में लगा के जो मलाई जम रही है उसको साइड से लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मलाई बहुत ही अच्छे से पक रही है। तो टोटल मुझे कम से कम 15 मिनट लग गए हैं रबड़ी को बनाने के लिए। तो इसी तरह से आपको बार-बार करचुल को चलाते रहना है। गैस का जो फ्लेम है आप उसको लो से मीडियम ही रखिए। अब आपको एकदम लो कर देना है क्योंकि ये आप देख सकते हो कि रबड़ी बहुत अच्छे से पक गई है ऑलमोस्ट। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से मलाई भी यहाँ पे जम रहा है, ये देखिए। तो मैं अब क्या करूँगी ना, गैस को एकदम लो कर दूँगी और यहाँ पे चम्मच की मदद से जो मलाई जमी हुई है उसको पहले मैं साइड से जो भी मलाई है यहाँ पे उसको निकाल लूँगी और उसके बाद इस तरह से प्रेस करूँगी ताकि अच्छे से मलाई बहुत ही सॉफ्ट बन जाए। आपको बस और 5 मिनट इसी तरह से चम्मच की मदद से चलाना है। देखिए इस तरह से जैसे मैं चला रही हूँ वैसा। तो रबड़ी बिल्कुल तैयार है। तो मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और ये देखिए रबड़ी, वाह क्या सुंदर और क्या मलाईदार है, देख रहे हो आप। तो इसको जब आप खाओगे ना तो बहुत ही शानदार लगता है। तो यहाँ पे अब मैं चाशनी बना लूँगी। तो गैस को ऑन करके मैंने यहाँ पे हाफ कप पानी लिया है और हाफ कप पानी में एक कप चीनी मैंने यहाँ पे ऐड किया है। जैसी देखिए इस तरीके से एक तार बन रहा हो ना तो आपको बंद कर देना है गैस। और यहाँ पे हमारा चाशनी भी रेडी है। मैंने यहाँ पे वीट ब्रेड लिया है। यहाँ पे मैं मैदे का ब्रेड यूज़ नहीं कर रही हूँ, बट ये ऑप्शनल है, अगर आप मैदे का ब्रेड भी यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं। अब मैं क्या करूँगी, इस तरीके से सारे ब्रेड को ट्रायंगल की शेप में काट लूँगी। तो मैंने यहाँ पे ब्रेड काट लिया है, तेल को गर्म करने के लिए रखा है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो मुझे यहाँ पे ब्रेड को फ्राई करना है। एकदम आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से मैं यहाँ पे फ्राई कर रही हूँ। ऐसे फ्राई करने से आपका जो ब्रेड है वो बहुत ही कुरकुरे और क्रिस्पी बनता है। तो Shahi Tukda है वो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। आप चाहे तो फिर थोड़ा सा सेक भी सकते हैं हल्के तेल में, बट ये ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी। ये देखिए ऐसा, और इसको मैं यहाँ पे साइड पे रख दूँगी। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सारे ब्रेड को रखा है ताकि तेल जो है एक्स्ट्रा ऑयल वो निकल जाए और मस्त कुरकुरे सा क्रिस्पी सा लगे। तो मैं यहाँ पे थोड़े से बादाम ली हूँ, उसको यहाँ पे कूट लेना है आपको, आप देख सकते हो इस तरह से। अब मैं यहाँ पे मलाई को और चाशनी को ऐड करूँगी। उसके पहले मैं यहाँ पे ब्रेड को सजा ले रही हूँ। अब यहाँ पे मैं चाशनी को ही डाल दूँगी, थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है। तो ब्रेड के ऊपर मैंने यहाँ पे चाशनी को डाल दिया। अब मैं यहाँ पे रबड़ी को इस तरह से फैला दे रही हूँ ताकि मुझे जब भी, भी बाइट लेनी हो तो बहुत ही मज़ेदार लगे। आप चाहे तो रबड़ी के अंदर भी फ्राइड ब्रेड को डाल सकते हो। मैं यहाँ पे जो मैंने बादाम को क्रश किया था उसको मैं यहाँ पे ऊपर थोड़ा सा गार्निश कर दूंगी। तो यहाँ पे 10 मिनट में हमारी Shahi Tukda रेडी है। तो आप भी खाएं और बताएं कैसा लगा।
यहाँ तक पहुँच गए हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दो।